क्लास सिक्स स्टूडेंट्स, सभी बच्चों ने अपनी बुक ओपन कर ली बेटा। तो आज हम जो पेज करने वाले हैं वो है हमारा पेज नंबर थर्टी एट और इसमें भी आपको क्या करना है बेटा, स्टेप बाय स्टेप कलरिंग करनी है। यहाँ दिया हुआ है ना, complete the colour, complete and colour the picture, ठीक है। तो आपने इस पिक्चर को कलर करके कंप्लीट करना है। और कैसे करना है देखिए, यहाँ पर जैसे स्टार्टिंग में आपको दिखाया हुआ है बेटा, सबसे पहले लाइट शेड लिया हुआ है और लाइट शेड के साथ फिर थोड़ी सी उसमें डार्कनेस करी है बाद में। और इधर जो है आपका नेक्स्ट स्टेप जो दिखाया है उसमें पूरा अच्छी तरह से कंप्लीट करके और आउटलाइंस वगैरह कर दिए हैं, आईज वगैरह बना दिए हैं और फिर इस डियर को कंप्लीट कर दिया है। सेम इस पेज में भी इसी तरह से दिया हुआ है। ये आपको एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, इनको फॉलो करते हुए, इनको देखते हुए आपको इन सभी जो Animals हैं इनको कलर से कंप्लीट करना है। और कलर यहाँ पर मैं आपको वाटर कलर के साथ दिखा रही हूँ, लेकिन हमेशा आपको कहती हूँ कि जो कलर्स आपके पास हैं आपने उन्हीं से इन पेजेस को कंप्लीट करना है, पर आपको बुक का काम सभी बच्चों को ज़रूर करना है। तो पहले हम इस डियर में कलर करते हैं। और सबसे पहले बेटा जो कलर हम लेंगे उसमें बिल्कुल लाइट हमने आ, क्या टोन दिया हुआ है, येलो दिया हुआ है। तो हम येलो को लेंगे ज़रा सा बिल्कुल पानी के साथ, थोड़ा सा हम येलो कलर लेंगे जो यहाँ पर इस तरह से चलाएंगे पूरा अपना जो ये डियर है इसके ऊपर। बिल्कुल हल्का आपने एक टोन लेना है वाटर के साथ। और अगर आप ऑयल पेस्टल से कर रहे हैं तो उसमें भी बेटा बिल्कुल लाइट येलो कलर आप इसमें यूज़ करेंगे। पहले जो ये येलो कलर होता है ये आप इसमें हल्का करेंगे और उसके बाद फिर ब्राउन कलर से इसमें शेडिंग करेंगे अगर आप ऑयल पेस्टल से कर रहे हैं तो। और इसमें भी सेम ऐसे ही है। तो इस तरह से येलो कर लीजिए पहले एक बार, और इसके साथ साथ ही हम इसमें थोड़ी सी, जब ये गीला है तभी हल्का हल्का हम इसमें ब्राउन टच करेंगे। ब्राउन भी कर सकते हैं आप और थोड़ा सा इसमें रेड के साथ भी हमारा ये कलर बन जाएगा, थोड़ा ऑरेंजिश आ जाएगा।
ये ब्राउन हम यहाँ पर भी कर दे रहे हैं, इसका जो ये सींग है इसमें भी। और बाद में स्केच पेन के साथ हम इसमें डार्कनेस और कर देंगे जहाँ जहाँ डार्क लाइंस हैं। आप रेड में बिल्कुल हल्का सा ब्लैक टच करेंगे तो आपका ये डार्क शेड आ जाएगा ब्राउन का। इस तरह से ये डार्क शेड भी हमारा हो जाएगा। और बाद में ये सारी चीज़ों को हम स्केच पेन से या ब्लैक पेन से इसके जो टेक्सचर है बॉडी के सारे वो हम करेंगे। यही सेम कलर देखिए इधर कैमल में भी इस तरह से होगा, वो हम कर लेंगे बाद में। पहले हम इसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये तो बेटा इस तरह से कलर हमारा हो गया है जो इसकी बॉडी में है। अब जो ये बॉडी में इस तरह से मार्क बने हुए हैं वो हम थोड़ा सा ये ड्राई हो जाए उसके बाद करते हैं। तो इस तरह से बेटा ये वाइट कलर से थोड़ा थोड़ा हमने वाइट टच करके इसमें जो इसकी बॉडी में इस तरह से है टेक्सचर वो बना लिया है। अब हम इसको बेटा ये इस तरह से ब्लैक पेन से और डिटेल करेंगे, जैसे ईयर, आईज, नोज़ वगैरह और इसके पैर में ये सारा हम ब्लैक पेन से या स्केच पेन से करेंगे। तो इन चीज़ों को आप पहले ड्राई होने देंगे और ड्राई होने के बाद फिर इसे हम ऐसे हाईलाइट करेंगे। तो इस तरह से करिए बेटा सभी। तो बेटा आफ्टर आउटलाइनिंग ये देखिए हमारा इस तरह से ये फाइनल हो जाएगा। डियर जो हमने ये कलर किया है तो इसी तरह से बेटा आप इसे कर लेंगे। और जैसे मैंने बताया कि नेक्स्ट जो पेज है हमारा ये भी एनिमल कलरिंग वाला है, इसमें भी सेम इसी तरह से करना है। आपने यहाँ से देखकर पैटर्न फॉलो करना है और इसे कंप्लीट करना है। सबसे पहले ये सारे Animals में जहाँ जहाँ पे लाइंस आपको कंप्लीट करनी है आप उन लाइंस को पहले जॉइंट करेंगे, उसके बाद कलर करेंगे।
तो ये बेटा देखिए हमने तीनों जो है इनकी सबकी लाइंस जॉइन कर ली। तो इसी तरह से आप कर लेंगे पेंसिल के साथ या स्केच के साथ। और एलिफेंट में कलर हम स्टार्ट करते हैं। इसमें कलर करने के लिए सबसे पहले आप बिल्कुल ब्लैक कलर थोड़ा सा लेंगे पानी के साथ। बिल्कुल लाइट आपने लेना है ब्लैक कलर वाटर के साथ। और उसके बाद फिर हम आगे इसको डार्क करेंगे, जहाँ जहाँ हमें डार्क करना है। पहले आप ऐसे हल्का हल्का ले लीजिए, जिससे कि ग्रेइश इफ़ेक्ट आपका आए। ब्लैक नहीं करना है हमें अभी, ग्रे इफ़ेक्ट देना है। और उसके लिए हम ब्लैक को पानी के साथ लगा रहे हैं। ईयर को छोड़ देंगे, इसमें हम थोड़ा पिंक कलर देंगे, इसलिए बाकी पूरी जो इसकी एलिफेंट की बॉडी आप उसको थोड़ा ग्रेइश कर लेंगे। और जहाँ जहाँ डार्क करना है वहाँ पर करेंगे। जैसे ये वाला पार्ट है इसकी, यहाँ हमने डार्क करना है अच्छी तरह से। ये कान के पास यहाँ पर डार्क करना है, यहाँ डार्क है, यहाँ भी। और ये जो है इसका हेड हेड के इस पार्ट में डार्क करेंगे। आईज़ वगैरह हम बाद में बना लेंगे इसकी स्केच के साथ। ये इसकी ट्रंक है। तो इस तरह से दोनों शेड हम लेने के बाद बेटा ये जब थोड़ा ड्राई हो जाए तो हम इसमें स्केच पेन के साथ डिटेल करेंगे। और जो इसके ईयर्स हैं यहाँ पर हम पिंक कलर ले लेंगे। तो इस तरह से बेटा ये कलर के साथ हमने अभी कर लिया है। सारा जितनी कलरिंग थी हमारी हो गई है। अब बेटा जो इसकी डिटेल हमने करनी है, आउटलाइंस करनी है, वो हम ब्लैक स्केच पेन या ब्लैक पेन के साथ इसमें करेंगे। जैसे ये आईज इसकी ठीक करनी है, इधर ये जो है, ये सारी चीज़ें हम जब हाईलाइट करेंगे तो उसमें बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। तो इसकी हम अब आउटलाइनिंग करते हैं।
इसकी हाईलाइट भी कर दिया स्केच पेन से और इस तरह से ये आपका एलिफेंट भी कंप्लीट हो जाएगा। तो आप बच्चे भी इसी तरह करेंगे और आप अपने ऑयल पेस्टल के साथ ये शेडेड एलिफेंट बना सकते हैं और आप उनके पास अगर वाटर कलर है तो आप वाटर कलर से बनाएँगे। तो आज की क्लास में बेटा एक तो हमारा ये डियर वाला है, जो डियर है आप इसे करेंगे कलर और एक ये वाला पेज है आपका थर्टी नाइन, इसमें सभी Animals को आप कलर करेंगे। तो ये आप काम कर लीजिए बेटा page number thirty eight and page number thirty nine और अपना काम करके मुझे भेजेंगे सभी बच्चे। तो चलिए फिर अगली क्लास में मिलते हैं। Okay, bye.